मेरा चैनल में आप सभी का स्वागत है। हर महीना के शुक्ल पक्ष के अंतिम दिन को पूर्णिमा कहा जाता है, पर Kartik purnima का विशेष महत्व है। इसको Kartik purnima या त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। Kartik purnima के दिन भोलेनाथ त्रिपुरासुर नामक असुर को वध किया था, इसलिए त्रिपुरी दीपावली कहा जाता है, क्योंकि त्रिपुरासुर का वध के बाद देवताओं ने सब मिलकर दीप जलाए थे, तब से इस दिन देव दीपावली मनाया जाता है। काशी में बड़े धूमधाम से देव दीपावली मनाया जाता है। Kartik purnima इस बार दो दिन पड़ रहा है, यानी 18 नवंबर और 19 नवंबर। तो 18 नवंबर के दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से शुरू होकर 19 नवंबर दो बजकर उनतीस मिनट तक पूर्णिमा तिथि रहेगी। तो 18 नवंबर को आप purnima brat कर सकते हैं और दान पुण्य के लिए 19 नवंबर का चुन सकते हैं। और 19 नवंबर को आंशिक चंद्र ग्रहण भी है। पूर्णिमा बहुत ही शुभ दिन रहता है, बहुत ही पावन दिन है। तो Kartik purnima के दिन दान अवश्य करना चाहिए। चावल का दान अवश्य करें और कुछ भी अनाज का दान अवश्य करें। इसे ऐसे ही जाने नहीं देना चाहिए। इस दिन दीप जरूर जलाएं। भले ही आप कार्तिक महीना भर दीप दान न करें और पाँच दिन जो पंचमुखी कहा जाता है उसमें भी ना कर सकें, तो Kartik purnima को कभी भी ना छोड़ें, ऐसे ही जाने ना दें। इस दिन जितना हो सके आपसे ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ दीप जरूर जलाएं। और उतना भी नहीं हो सक रहा है तो एक दीप में एक दीपक, मिट्टी का दीपक लेकर उसमें तीन सौ पैंसठ बत्ती या एक सौ आठ बत्ती लेकर आप एक ही बार में जला सकते हैं। दोनों समय, सुबह समय और शाम के समय, तुलसी माता के सामने। और तुलसी पूजन जो सौ आकार में ज़रूर करें। जितना भी कर लें दान पुण्य, उसका तो महत्व ही बहुत है, पर ज़्यादा नहीं हो सकेगा तो सौ आकार में कर सकते हैं।